जैस्रीहरी आये गरुड पुराण में फीत कल्व की प्रतमा धिहाय का पाठ सुनते हैं इसमें भगवान विश्णु तथा गरुड के संबाद में गरुड पुराण सारुधार का उपक्रम पापी मुनस्यों की सलोक तथा परलोक में होने वाली दुर्गती का वरणन इस प्रकार होता है इन बातों का वरणन किया गया है धर्म ही जिसका सुद्रण मूल है वेद जिसका सकंध है अर्थात तना है पुराण रूपी शाखाओं से जो सम्रिद्ध है यजने जिसका पुस्प है और मोक्ष जिसका फल है ऐसे भगवान मधुसूद्न रूपी कल्पब्रिक्षी जय हो देव क्षित्र नैमी शारण्या में स्वर्ग लोग की प्राप्ति की कामना से शौनकादी रिशियों ने एक बार एक हजार वर्स में पूर्ण होने वाला एक बहुत बड़ा यजन्या आरंभ किया एक समें प्रादा काल के हवनाधी कृत्यों का संपाधन करके उन सभी मुनियों ने सतकार किये गए आसन परविराजमान सूत जी महराज से आदर पूर्व किया पूछा रिशियों ने कहा कि हे सूथ जी महाराज आपने सुख देने वाले देव मार्ग का सम्यक निरूपन किया है इस समय हम लोग भयावह यम मार्ग के विशय में सुनना चाहते हैं आप संसारिक दुखों को और उस कलेश के विनाशक साधन को तथा इस लोक और परलोक के कलेशों को यथावत वर्णन करने में समर्थ हैं अतह उसका वर्णन करें सूथ जी बोले है मुनियों आप लोग सुने मैं अत्यंत दुरगम यम मार्ग के विशय में कहता हूँ जो पुन्यात्मा जनों के लिए सुखदाय कहे और पापियों के लिए अनन्त दुखदाय कहे गरुड़ जी के पूछने पर भगवान विश्णू ने उनसे जैसा कुछ कहा था मैं उसी प्रकार आप लोगों के संदेह के निवर्त्ती के लिए कहूंगा किसी समय वैकुंठ में सुखपूर्वक विराजबान परमगुरु स्री हरिसे विनता पुत्र गरुड़ जी ने विनय से जुक कर पूछा गरुड़ जी ने कहा हे प्रभो आपने भक्ती मार्ग का नेक प्रकार से मेरे सामने वर्णन किया है और भक्तों को प्राप्त होने वाली उत्तम गती के विशय में भी कहा है अब हम भयंकर यम मार्ग के विशे में सुनना चाहते हैं हमने सुना है कि आपकी भक्ती से विमुख जो प्राणी है वही नर्क में जाते हैं भगवान का नाम सुगमता पूरवक लिया जा सकता है जिवा प्राणी के अपने वश में है तो भी लोग नर्क को चले जाते हैं ऐसे अधम मनुस्यों को बार बार धिकार है इसलिए हे प्रभो पापियों को जो गती प्राप्त होती है तथा यम मार्ग में जैसे वे अनीक प्रकार के दुख प्राप्त करते हैं उसे आप मुझसे कहें स्री भगवान गोले हे पक्षिंद्र सुनो मैं उस यम मार्ग के विशे में कहता हूँ जिस मार्ग से पापी जन नर्क की यात्रा करते हैं और जो सुनने वालों के लिए अत्यंत भयानक है जो अपने को स्वयम् प्रतिष्शित मानते हैं अहंकारी हैं तθा धन और मान के मद से चूर हैं आसुरी शक्ती को प्राप्त हैं तथा दैवी संपत्ती से रहित हैं जिनका चित अनेक विसेयों में आसक्त होने से ब्रांत हैं जो मोह के जाल में फंसे हैं और कामनाओं के भोग में ही लगे हैं ऐसे व्यक्ति अपवित्र नर्क में गिरते हैं जो लोग ग्यानशील हैं वे पर्मगती को प्राप्त होते हैं पापी मुनुस्य दुख पूर्वक यम यातना प्राप्त करते हैं पापियों को इस लोक में जैसे दुख की प्राप्ती होती है और मृत्यू के पश्चात वे जैसी यम यातना को प्राप्त होते हैं उसे सुनो यथो पारजित पुन्य और पाप के फोलों को पूर्व में भोग कर कर्म के सबंद से उसे कोई शारिरिक रोग हो जाता है आधी अर्थात मानसी करोग और व्याधी अर्थात शारिरिक रोग से युक्त तथा जीवन धारन करने की आशा से उतकंठित उस व्यक्ति की जानकारी के बिना ही सर्प की भांती बलवान काल उसके समीप आ पहुंचता है उस मृत्यों की समताप्ती की स्थिती में भी उसे वेराग्य नहीं होता उसने जिनका भरन पूर्शन किया था उनी के अब मानना पूर्वक दी हुई वस्तु को खुत्ते की भांती खाता हुआ जीवन ब्यतीत करता है वह रोगी हो जाता है उसे मंदाग्नी हो जाती है और उसका आहार तथा उसकी सभी चेश्टाएं कम हो जाती है प्राण वायू के बाहर निकलते समय आँखें उलट जाती है नाडियां कप से रुक जाती है उसे खांसी और श्वास लेने में प्रितन करना पड़ता है तथा कंठ से घुर घुर से शब्द निकलने लगते हैं। चिंता मगन स्वजनों से घिरा हुआ तथा सोया हुआ वह व्यक्ति काल पाश के वशी भूत होने के कारण बुलाने पर भी नहीं बोलता। इस प्रकार को टुम्ब के भरन पूर्शन में ही निरंतर लगा रहने वाला आज जिते इंद्रिय व्यक्ति अंत में रोते ब्यलखते बंधू बांधवों के बीच उतकठ वेदना से संग्या शून्य होकर मर जाता है। हे गरुड उस अंतिमक्षण में प्राणी को व्यापक अर्थाद दिव्यद्रिष्टी प्राप्त हो जाती है जिससे वह लोक पर लोक को एक अत्र देखने लगता है एक समान देखने लगता है अतहा चकित होकर वह कुछ भी कहना नहीं चाहता। यमदूतों के समीप आने पर सभी इंद्रियां विकल हो जाती हैं चेतना जड़ी भूत हो जाती है और प्राण चलायमान हो जाते हैं आतुरकाल में प्राण वाय उस समय उसे अनभव होने लगता है वह मरना सन व्यक्ति फेन उगलने लगता है और उसका मुख लार से भर जाता है पापी जनों के प्राण वायू अधो द्वार अर्थात गुदा मार्ग से निकलते हैं उस समय दोनों हाथों में पाश और दंडधारन की ये नगन दांतों उस नहीं को ने उघ्र दोनों को कट कटाते हुए प्रोध पूर्ण नेत्र वाले यम के दो गैंकर दूत समीप में आते हैं उनके केश ऊपर की और उठे होते हैं वे कव्यकी समान काले होते हिन और टेड़े मख वाले होते हैं तwendदा उनके नक आयुद की भांती होते हैं उ यम दूतों के द्वारा पकड़ा हुआ वह अंगुष्ठ मात्र प्रबान का पुरुस अपने घर को देखता हुआ यम दूतों के द्वारा यातना देह से ढख करके गले में बल पूर्वक पाशों से रसीयों से बांध कर सुदूर यम मार्ग पर यातना के लिए उसी प्रकार ले जाया जाता है जिस प्रकार राजपुर्स अर्थाद राज़ा की सिपाही दंडनिया पराधी को ले जाते हैं इस प्रकार ले जाते हुए उस जीव को यम के दूद तरजना करके डराते हैं और नर्कों के तीवर भैका पुना पुना अर्थाद बार बार वरणन करते हैं उसको सुनाते हैं, यमदूत कहते हैं, रे दुष्ट, शीगर चल, तुम यमलोक में जाओगे, आज तुमें हम सब कुम्भी पाकादी नर्कों में शीगर ही ले जाएंगे, इस प्रकार यमदूतों की वानी तदा बंदू बांधों का रुदन सुनता हुआ, वह जीव जूर स हाहा कार करते हुए विलाब करता है, और यमदूतों के द्वारा प्रताडित किया जाता है, यमदूतों की तरज नाम से उसका हिरदय विदीर्न हो जाता है, वह कामपनी लगता है, रास्ते में उसे खुत्ते काटते हैं, और अपने पापों का समर्ण करता हुआ, वह पीड जाते हुए उस जीव को तपी हुई बालुका से पूर्ण तथा विस्राम रहित और जल रहित मार्ग पर असमर्थ होते हुए भी बड़ी कठिनाई से चलना पड़ता है ठक कर जगह जगह गिरता और मूर्चित होता हुआ वह पुनह उठकर पापी जनों की भांती अंधकार पूर्ण यम लोग में ले जाया जाता है दो वत्वातीन महूर्थ में वह मनुस्य वहां पहुंचाया जाता है और यम दूत उसे घोर नर्क यातनाम को दिखाते हैं महूर्थ मातर में यम को और नार्किय यातनाम के भहे को देखकर वह ब्यक्ती यम की याग्या से याकाश पाश्मार्ग से यमदूतों के साथ पुनह इस लोग अरतात मनुस्य लोग में चला आता है मनुस्य लोग में आकर अनाधी वासना से बद्ध हुआ जीव अपने देह जिसको उसने त्याग दिया था उसमें प्रविष्ट होने की पुनह इच्छा रखता है किन्तु यमदूत द्वारा पकड़ कर पाश में बांध दिये जाने से भूख और प्यास से अतन्त पीडित होकर रोता है हे तारक्ष्य वह पात की प्राणी उत्रों से दिये हुए पिंड तता आतुरकाल में दिये हुए दान को प्राप्त करता है तो भी उस नास्तिक की त्रिप्ती नहीं हो थी उत्रादी के द्वारा पापियों के उदिश्य से किये गे स्राध्ध, दान और जलांजली उनके पास नहीं ठहरती नता पिंड दान का भोग करने पर भी वे क्षुधा से अर्थाद भूख से ब्याकुल होकर यम मार्ग में जाते हैं जिनका पिंड दान नहीं होता वे प्रेतरूप होकर कल्प परेंत निर्जन वन में बहुत दुखी होकर ब्रहमन करते रहते हैं सेंकडों करूड कल्प बीत जाने पर भी बिना भोग की एक कर्म फल का नाश नहीं होता और जब तक वह पापी जीव यातनाव का भोग नहीं कर लेता तब तक उसे मनुस्य श्र वे पिंड प्रती दिन चार भागों में विभक्त होते हैं उनमें दो भाग तो प्रेत के देह के पंच भूतों के पुष्टी के लिए होता है तीसरा भाग यमदूतों को प्राप्त होता है और चौथे भाग से उस जीव को आहार प्राप्त होता है नौ रात दिनों में पि पहले दिन जो पिंड दिया जाता है उससे उसका सीर बनता है दूसरे दिन के पिंड से ग्रीवा अर्थाद गर्दन और सकंध तथा तीसरे पिंड से हिरदे बनता है चोते पिंड से प्रिष्ट भाग अर्थाद पीठ पांचवें से नाभी और छठे तथा सातवें पिंड से क्रमसह कटी अर्थाद कमर और गुहियां गुतपन होते हैं आठवें पिंड से जांगें और नवें पिंड से जानू अर्थाद गुटने तथा पैर बनते हैं इस प्रकार नौ पिंडों से देह को प्राप्त करके दस्वें पिंड से उसकी क्षुधा अर्थाद भूख और प्यास ये दोनों जागरत हो जाती हैं इस पिंडज शरीर को प्राप्त करके भूक और प्यास से पीडित जीव 11 में तता बार में दो दिन भोजन करता है तेरवें दिन यम दूतों के द्वारा बंदर की तरह बंधा हुआ हुह प्राणी अकेला उस यम मार्ग में जाता है ही खग मार्ग में मिलने वाली बैतरणी को छोड़कर यमलोक के मार्ग की दूरी का प्रमान 86,000 योजन का है वह प्रीत प्रती दिन रात दिन में 247 योजन चलता है मार्ग में आई हुए इन सोलपूरों नगरों को पार करके पात की व्यक्ती धर्मराज के भवन में जाता है सौम्यपूर, सौरीपूर, नगेंद्र भवन, गंधर्वपूर, शैलागम, क्राउंचपूर, प्रूरपूर, विचित्र भवन, बहवापदपूर, दुखपूर, नानाक्रंदपूर, सुतप्त भवन, रौद्रपूर, पयवर्षनपूर, शीताट ध्यपूर, तथा अहाकार करता, रोता हुआ, अपने घर को छोड़ कर, यमपूरी को जाता है, इस प्रकार, स्रीगर्ड कुराण के अंतरगत सारोध्धार में, पापियों के इस लोक तथा पर लोक के दुख का निरूपन नामक, पहला अध्याय, पूर्ण हुआ, जैस्रीहरी,